नमस्कार, मैं गौरी, देख रहे हैं आप CNEWS BHARAT. वृक्ष मानव के लिए वरदान है। वृक्ष से ही पारिस्थितिक संतुलन बना रहता है, लेकिन बढ़ती आधुनिकता के साथ अब वृक्षों की संख्या दिनों दिन कम होती जा रही है। चीज़ों को हाईटेक बनाने के लिए पेड़ों की अंधाधुंध कटाई की जा रही है। कुछ ऐसा ही देखने को मिला दुर्ग में, जहां जिले में पेड़ों की अवैध कटाई का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। लकड़ी माफिया लगातार संबंधित विभाग के बगैर परमिशन के अवैध रूप से पेड़ों की मशीनों से कटाई कर रहे हैं। गौरतलब है कि गर्मी का सीजन लगते ही हर साल इस तरह की गतिविधियां देखने को मिल ही जाती हैं।
खरीफ फसल कटते ही गर्मी के सीजन में, रबी के फसल में जब किसान अपने खेतों में कांटों की बिनाई छटाई करते हैं ताकि एक अच्छी फसल का उपजाऊ वो ले सके और खेतों का रख रखाव वो कर सके, किंतु इस सीजन में ऐसा भी देखने को मिलता है कि कुछ किसान जो है अपने खेतों में निरंतर जो प्रतिबंधित लकड़ी है, अर्जुन लकड़ी कहें या कौहा लकड़ी, उसे काटने में बिल्कुल मसरूफ़ हैं। वो खेतों को बिल्कुल बंजर वृक्ष विहीन बनाने में लगे हुए। अब हमारे पीछे मैं आपको अपने कैमरामैन को दिखलाना चाहूँगा। इस वक्त हम है अहिवारा विधानसभा के रवेली ग्रा, ग्राम के आसपास, और जिसके खेत में मैं दिखलाना चाहूँगा जितनी पेड़ आपको नज़र आ रही, लगभग एक दो तीन, लगभग ये दस की संख्या में आसपास बड़े बड़े कौहा के झाड़ है, जो बहुत ही पुराने झाड़ हैं। इनकी मोटाई इतनी हो चुकी थी कि इनसे पूरा खेत हरा भरा नज़र आ रहा था। लेकिन चूँकि मुझे ऐसा प्रतीत हो रहा है कि जहाँ जहाँ आजकल कौहा की कटाई हो रही है, कहीं भी संबंधित विभाग से, अधिकारी से किसी प्रकार का परमिशन नहीं लिया जा रहा है। आप देख सकते हैं कितने झाड़ों की कटाई हुई है और बाकायदा आजकल ये अवैध जो पेड़ों को कटाई करने वाले जो ठेकेदार हैं, जो वर्करों को लेकर के ठेके झाड़ों की कटाई कर रहे हैं, एक ख़ास बात मैं आपको बतला दूं कि ये जो है इनके पास बाकायदा कुल्हाड़ी और काटने का बड़े-बड़े मशीन के औजार रहते हैं, जिनसे इन्होंने पेड़ों को पूरी तरह से ध्वस्त कर दिया है। आप देख सकते हैं घेराबंदी के अंदर पूरे बड़े-बड़े कौहा के गोले साफ-साफ नज़र आ रहे हैं। ये रोड के किनारे ही है ये, और ये आते जाते साफ आपको नज़र आ सकता है। चूँकि ऐसा लग रहा है कि इस पर कार्रवाई हुई है क्योंकि इसमें नंबर अंकित किया गया है, बट मैं आपको बता दूं ज़िले में इस तरह का काम जो है धड़ल्ले से अवैध पेड़ों की कटाई चल रही है। और ख़ास बात ये है कि इतने कड़े प्रतिबंध कानून होने के बावजूद प्रशासन से इन्हें कोई डर और भय नहीं रहता और बेखौफ होकर ये लकड़ी की कटाई कर देते हैं, चाहे किसान कहे चाहे ठेकेदार। और किसान और ठेकेदार की मिली भगत से ही ये कार्य होता है, क्योंकि इन्हें प्रशासन का कोई खौफ नज़र नहीं आता है। दुर्ग से CNEWS BHARAT के लिए लोकेश साहू।
इस खबर में बस इतना ही। देश दुनिया की बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए आप CNEWS BHARAT.